असलाम अलेकूम वेल्कूम टो माई चैनल आज हम बनाएंगे एक बहुत ही खुबसूरत सा फ्रॉग तो वीडियो को एंट तक जूर देखेगा आज आज आप इस वीडियो में कंबल यह फ्रॉग बनाना सेखेंगे तो सबसे पहले जी इसकी मैंने कटिंग कर ली है तो दर्म बाइपंग मैंने किस तरह से टेज की है वह आपको मैं सिखाऊंगी तो देख ले आपंगिंग बहुत ही निटी हुए है तो आपन सका है तो यह है तो इस साथ के साथ दो कल्या उपसाई साइट पे आटेज हूँगी तो इस तरह से हमने पहले उपर वाली साइड से कलिया आटेच की ती cidade. अब हम नीचे वाली साइड से कलिया आटेच करेंगे. तो हाफ इंच कप्रे को अंदर रखते हुए हमने इस तरह से पाइपिन को उपर रख लेना है. और फिर अपनी कली को हमने हाफ इंच अंदर को Fold करके इस तरह से Piping के उपर रख लेना है तो इस तरह से Half-Inch हमने अंदर कपरा रखते हुए इस तरह से Slay लगा लेनी है तो इस तरह से हमारी ये Piping बहुत ही नीड तरीके से बंचर तAYार होगी तो इस तरह से Piping की लगाना बहुत一點 है तो इस तरह से आप अपने पैनल कलियों के दर्मियान पर इस तरह से पाइपिंग अटेच कर सकते हैं तो सेकिंड वली कली भी हम इसी तरह से अटेच कर लेंगे यहां पर मैं आपको पैनल की चुराई और कलियों की चुराई भी बता देती हैं चनाल का फ़िए यारा इन्चीज है और लेंथ जो है वह फो थर्ट एट ऐट इन्चीज है और कलियों के उपर से मैंने यहाँ पर चुögाए लिए भी टारीप है अब हम आत Dani आंपर अच्ट करेंगे तो निए हट कुट करने से पहले हम बैक की कटिंग करेंगे तो यह में किक देए करेंगे तो इस थरह से रहुबिद्विज़ कि तो करेंगे तो अब आजाते हैं जी अपने नेक की तरफ तो नेक हम इस तरह श्रेप में बनाएंगे और इसको हम पहले कपरे के उपर अटेश करेंगे फिर हमने यहाँ पर अटेश करना है तो इसके साथ मैंने यह टसल वाले डोरी ली है तो इसको हमने इस तरह से equal करके दर्मियान से cut करना है और एक side हमने इस तरफ अटेश करना है corner पर और एक side इस तरफ पर अटेश कर लेंगे तो यह देखे अब मैंने इस तरह से यह neck अपना attach कर लिया है तो इस तरह से यह हमारी जोड़ी है वो आ जाएगी तो इसको बांद के इस तरह से इसकी लुका जाएगी तो neck के बाद मैं यहां पर हर चीज रेड़ी करके आपसे मिलती हूँ तो इसके shoulder वास वगरा हर चीज कंप्लेट करने के बाद अब मैं आपसे के साथ यह share करने लगी हूँ तो यह देखें यहां पर मैंने यह बिल्कुर रेड़ी कर लिया है अपना फ्रॉक रेड़ी कर लिया है तो इस तरह से यह इसके स्लीव साएंगे joint less यहां पर मैंने लगाई है और पिर आगे इसके plain कप्रा लिया है और एक इंच का फासला चोड़कर यहां पर प्लेट चाली है और आगे इसके इस तरह से फोल्डी कप्रा टैच होगा और इसके गेर पर मैंने फैशन पटी के साथ इस तरह से कप्रा लगा कर फोल्ड किया है इस तरह से कप्रे के अलगी लुक खाती है तो यह देखें आप इसकी अवरा लुक तो आपको आज की यह वीडियो कैसी लगी है कमट में जूर बताया करें वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जूरूर लाइक करें शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यूँ है आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आएंदा हने वाली वीडियो की नोट्फिकेशन आपको सबसे पहले पहुँचे तो मिलते हैं अब अपनी नेक्स्ट रोडियो में तब तक ले ले लाहाफीज